हेलो गाइज वेलकम तो मैं चैनल प्रिवेज दो वीडियो में मैंने आप लोग को फुल बॉडी वॉकाउट बताया था विदाउट एन्य टुपन जो कि आप घर को भी कर सकते हैं जैसे कि लॉक्ड़ॉन में काफी लोगों ने डंबल्स का जुगाड कर लिया है इसलिए ठाया गाइस स्टाट कर दोए आएकंसराइज ई लाइंग डंबल प्रेस मिद्ट प्रेस विद्ट स्कॉ Genesis तो ग HOW यह आई राइंग डंबल प्रेस करने के लिए पहले वी प्लेन सरफिस पह लेटना ऺीछ प्रेस करना था उंके अप्कर मैं जो यह को ज़सा आपको कर यह 15 रप्स होने के बाद तंबल्स को हैमर ग्रिप करना है कि एल्बोस हल्गा सब पिछे और फिर आपके ट्राइशेप्स के लिए करना है जो कि है स्काल क्रेश्ट डंबल स्ट्रेट निच्छा आएगा स्लो कंट्रोल मुमेंट इतना निच्छा प्रेश कि आपका एल्बोस ज्यादा हिले नहीं और जो आप निच्छे ले बहुते हो रेंज ऑफ पूूरा मशल स्ट्रेच करना है पूरा आपका ट्राइसअं मसल्य श्ट्रेच होगा और सीधा फ्लेक्स मुम Carroll ही ऑल्बोवव पर जھटकानी देना यह काफी लोग करतेों जटकानी देना है एकदम आसदम सीधा फ्लेक्स के रिख। रिखी रोज काम नोंट निफस्स नों में अपके शुम आपके आपके बैंग करेंग orchid वांन रेक्ट अर्छ चेस्ट और बैपको डंबल सुर्फ लेकर पिर पुश करते हैं पुशर मेरे तो यह आपको डंबल के रोक है और यह पूरा एक्सेंज होगा वह पुशफ पोसिशन पर ही होगा तो देखें कैसे करते है कि पॉर्प सकता है कि अग्षाइब कर दो एक सब्सक्राइब करते हैं एक चीज ध्यान देना है बाइसेप्स उठाने और आपकी शूल्डर को रोटेट करके आपको उपढ़ जाने है आपका जो स्कैपुल है वो ध्यान देना अगर आप जग करोगे तो इंजरी होगा श्लोप पर आप डाउन श्लोप पर इसे इसे कर देख अप चेस्ट अप ही रखना ऐसा हो जाएगा तो शूल्डर स्पर आई नहीं आए चेस्ट आप उके इसको राउंड आप डाउन तचन तो नेक्स्ट एक्सरसाइज है डेडलिफ्स टुश्रक्स डेडलिफ्स बहुती ज्यादा सुना हुआ और सबसे ज्यादा डिफिकल्ट एक्सरसाइज हुआ तो डेडलिफ्स करने के लिए यह डंबल डेडलिफ्स है डंबल लीजए चेस्ट आप साइड पोशन सा आपको अच्छा दिखेए है चेस्ट आप ऑके स्टार्ट टो एंड मुमेंट तक आपका चेस्ट राउंड नी होगे चेस्ट अप डंबल जागे है एड स्ट्रेट और स्टार्टिंग में अपको हिप से पिछे जाना है हिप से हिप से हिप से गए डंबल तक पहुचे हलका सा डंबल जागे है स्ट्रेट अप अप कि अगर आपको ज्यादे करना है तो हलका सा अगे लिन हो जाइए और आप अप आप आप क्या आपकी जो ट्राप्स के मसल है आपको श्रग्ज में सिप उसको स्विस करना है और अल्बोस ज्यादा बेंड नहीं करना है नेक्स एक्सरसाइज है थ्रस्टर्स थ्रस्टर्स का इजी नाम है स्कॉर्ट टू शोल्डर प्रेस तो स्कॉर्ट टू शोल्डर प्रेस जैसे आपको नाम सी पता लग जाएगा स्कॉर्ट मतलब आपके लेक्स मसल काम करेगे और शोल्डर प्रेस मतलब आपके शोल्डर मतलब आपका डेल्टोई तो ऐसा करते हैं डंबल्स को 90 डिग्रे एंगल में पखड़ना है कि इस्टांस नॉर्मल ज्यादा वाइडनी ज्यादा क्नोज देए स्लोली निच्छा आना है मुमेंट कंप्लीट होते होते प्रेस और पूरा हाथ आपको स्ट्रेच करना है एल्बोज एकडम लोख इसमें भी जटका नहीं देना है फिर यह निचा है साथ पर आपको निचा हाथ आज का लाश्ट एक्सेसाइज है सुमो स्कॉट्स सुमो स्कॉट्स आपके ग्लूट्स और आपके हैंप्स्ट्रिंग मसल्स पर आगए नर्मल स्कॉट्स में आपका स्टांज सी होता है शोल्डर वित्याफ से हलका सा भागए सुमो स्कॉट्स में स्टांज ज्यादा वाइड होगा और सुमो स्कॉट्स में आपके टोस सामने की तरफ में जाएगे, आपके टोस साइड़ जाएगे, एकदम भी साइड नहीं जाएगे तो इससे बैलन्स आउगे, हल्का साइड, या डंबल्स पखड़ना इसे, अब इसमें कॉमन मिस्टेक्स होता है कि नीज ऐसा आगे बोनियों नचे, स्कॉर्ट्स के जिए से इसमें भी आपका कोर टाइड होगा और डंबल्स आप यह पखड़े, चेस्ट अप, डाउन जब आप ऐसे पखड़ते होता है आपको रेंज पूरा नहीं मिलता है, डंबल्स आप ऐसे पखड़ो, स्टांश आप अगर आपको कोई फिट्नेस रेलेटेड डाउट हो, या अगर आप चाते हो कि मैं कोई और टॉपिक कवर करूँ, तो प्लीज लेट में नो इन दे कमेंट सक्चेन, और स्टे तून फोर मोर वीडियोज